Trying to.
ब्रेकिंग अपडेट है, आपको बता दूं कि गुलमर्ग के अपडेट के गुलमर्ग अटैक के जो है अपडेट आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। गुलमर्ग में जो अटैक हुआ है, आपको बताना चाहूँगा कि उसके हवाले से कुछ अपडेट जो है वो निकल के सामने आ रही है। मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे पहले कि गुलमर्ग में जो ये अटैक हुआ है ये टूरिस्ट रिजॉर्ट के पास हुआ है और आपको बताना चाहूँगा कि बोटा पथरी जो एरिया आता है वहाँ पर ये अटैक जो है वो किया गया है, जिसमें अब बताया जा रहा है कि दो आर्मी के पोर्टर्स जो हैं वो वो जो है मारे गए हैं और इसी के साथ साथ ही आपको बताना चाहूँगा कि दो सोल्जर जो है वो इसमें मारे गए हैं और इसी के साथ साथ पोर्टर्स दो मारे गए हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि आर्मी की एक कॉन्वाई थी, वो कॉन्वाई गुजर रही थी और उस पर जो है ये अस्करियत पसंदों द्वारा जो है वो अटैक किया गया। फ़िलहाल के तौर पर जो अपडेट आ रहा है वो आप तक ज़रूरी पहुंचाने की जो है वो कोशिश कर रहा हूं कि आर्मी की एक जो है वो कॉन्वाई पे अटैक हुआ है। और आपको ये भी बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से अटैक आया है उसके बाद जो है बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ़ जगहों पर नज़र रखी जा रही है, जिसमें ये भी बताया जा रहा है कि दो पॉटर्स और इसी के साथ साथ दो आर्मी सोल्जर जो है वो मारे गए हैं अटैक में। पुलिस का नाका जो है वो वहाँ पर लगा दिया है। जम्मू कश्मीर पुलिस हो या फिर मुख्तलिफ जितने भी पुलिस महकमा हो वो बाकायदा तौर पर इस पर काम कर रहा है और अभी जो है पता लगाने की भरपूर कोशिश की जा रही है कि किस तरीके से वहाँ पर हालात बने हैं। फ़िलहाल के तौर पर गुलमर्ग का एरिया इस वक्त चर्चाओं में बना है और इसको देखते हुए जो है महबूबा मुफ्ती, पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने भी ट्वीट किया है और अफसोस जताया है इस पूरे वाक़े पर। उसी के साथ साथ जम्मू कश्मीर के नए चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने भी, भी जो है इस पर ट्वीट किया है। फ़िलहाल के तौर पर हालात जो है वो पेचीदा बने हैं। अभी सोर्सेज की माने तो ये खबर जो है वो निकल के सामने तो आ रही है, मगर और मज़ीद क्या कुछ अपडेट है वो अभी तक सामने नहीं आई। और आपको मैं ये बताना बेहद ज़्यादा ज़रूरी समझूंगा कि दो आर्मी के जवान जो हैं वो इसमें मारे गए हैं, दो सोल्जर्स मारे गए हैं और दो पॉटर जो है वो मारे गए हैं इसमें अभी तक फ़िलहाल के जिस तरीके से ख़बरों में बताया जा रहा है। और इसी के साथ साथ मज़ीद तहकीकात जो है वो अभी जारिया है और क्या कुछ अपडेट निकल के आगे सामने आता है उस पर नज़रसानी ज़रूर करनी होगी। मगर आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से हमला हुआ है पूरे कश्मीर जो है इस वक्त हैरान है। मुख्तलिफ सियासी लीडरों ने भी जो है अपना रद्दअमल इस पर रखा है और इसी के साथ साथ गुलमर्ग में जो बोटापत्री एरिया है उस पर नज़रसानी जो है वो बाकायदा तौर पर की जा रही है। फ़िलहाल के तौर पर मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा कि जिस तरीके से ये अटैक सामने आया है उसके बाद मुख्तलिफ़ जगहों पर जो है सिक्योरिटी फोर्सेस का अमला जो है वो तैनात कर दिया है। हर आने जाने वाले पर नज़र रखी जा रही है। बारामूला का ये डिस्ट्रिक्ट पड़ता है जिसमें ये पूरा मामला जो है वो सामने आया। आर्मी की व्हीकल पे जो है वो हमला साधा गया है, जिसमें दो सोल्जर और इसी के साथ साथ दो पोर्टर्स जो है वो मर्च जो जो सोल्जर्स और इसी के साथ साथ दो पोर्टर्स जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि मज़ीद डिटेल्स आना अभी बाकी है। और कुछ ये भी बताया जा रहा है कि कुछ लोगों के यानी कि कुछ सोल्जर्स की जो है वो इंजरी भी हुई है और नज़दीकी अस्पताल जो है वो लिया गया है। अब क्या कुछ अपडेट है, किस तरीके से पूरा मामला सामने आ रहा है, उसी तरीके से ख़बरें भी खुल के खुल के सामने आ रही हैं कि क्या कुछ क्या कुछ वजूहात इस वक्त वहाँ पे बने हुए हैं। फ़िलहाल बोटापथरी का जो एरिया आता है बारामूला डिस्ट्रिक्ट के साथ, वहाँ पर ये पूरा मामला जो है वो सामने आ रहा है, जिसमें दो आर्मी, दो सोल्जर जो है वो आ, दो सोल्जर जो है जिन्होंने अपनी जान गंवा दी और इसी के साथ साथ दो पोर्टर्स और इनके साथ साथ कुछ और मज़ीद ज़ख्मी भी हुई हैं, इंजरी भी हुई है, जिन्हें नज़दीकी अस्पताल जो है वो मुंतकिल किया गया है और पता लगाने की भरपूर जो है वो कोशिश की जा रही है कि किसकी जानिब से ये अटैक साधा गया है। फ़िलहाल कोई भी अपडेट आता है तो वो आप तक ज़रूर पहुँचाने की कोशिश करूँगा, मगर इस वक्त जिस तरीके से कश्मीर में बाकायदा तौर पर ये इस वक्त मामले सामने आ रहे हैं, मज़ीद अटैक्स मुख्तलिफ़ जगहों पर अटैक्स हो रहे हैं, गांदरबल की देखें या फिर मुख्तलिफ़ एरियाज़ में देखें तो इस वक्त जिस तरीके से यहाँ पर ये हालात बने हुए हैं उसको लेकर आप सिक्योरिटी मीटिंग भी आपने देखा कि वो भी बाकायदा तौर पर की गई थी, सिक्योरिटी रिव्यू मीटिंग भी किया गया था और सिक्योरिटी कड़ी से कड़ी सख्त की गई थी। मगर देखने वाली ये बात है कि जो टूरिस्ट स्पॉट हैं उस पर ज़्यादा जो है वो फोकस हो रहा है, टूरिस्ट स्पॉट पर ज़्यादा हमले किए जा रहे हैं। वजूहात क्या हैं, कारण क्या है, क्या हिसाब है, अभी तक पता नहीं चल पाया है। मगर जिस तरीके से ये एक्टिविटीज़ हो रही है ये दिन ब दिन बढ़ रही है और इन एक्टिविटीज़ के बढ़ते हुए पूरे कश्मीर में जो हालात जो है वो पेचीदा बने हैं। कश्मीर में हमेशा जो है पेचीदा हालात इसलिए भी रहे हैं क्योंकि हाल ही में आपने देखा होगा कि गांदरबल में जिस तरीके से एक अटैक हुआ है जिसमें सात लोगों ने अपनी जानें गंवा दी, जो कि मजदूरी करने जो है छः गए थे गगनगीर में और एक कंस्ट्रक्शन में काम करते थे, जिस तरीके से टनल में काम करते थे। और इसमें एक जो है डॉक्टर था, जो कि आपको याद होगा कि बडगाम का एक डॉक्टर शाहनवाज, जिसकी फैमिली जो है इस वक्त भी रो रही है, खून के आंसू रो रही है, जिसके बच्चे की ख्वाहिश थी कि उनके वालिद जो है उनके लिए आईएएस बनने का सपना देख रहे थे और इस पर जो फोकस कर रहे थे, वो डॉक्टर शाहनवाज भी इस दुनिया में नहीं रहे। और इसी के साथ साथ जो भी बाहर से नॉन लोकल आता है उनको भी जो है फ़िलहाल वक्ती तौर टारगेट किया गया है माजी में। मगर इस बार गुलमर्ग का एरिया जो है वो ख़बरों है, बूटा पथरी जो एरिया है वहाँ पर अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है और इसी के साथ साथ दो सोल्जर और इसी के साथ साथ दो पॉटर जो है वो आ, उन्होंने अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं वो, और वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। बाकी मज़ीद कुछ इंजरी ज़रूर हुई है, मगर इस पर भी जो है पता लगाने की कोशिश की जा रही है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वक्त कश्मीर में हालात पेचीदा हैं। कश्मीर में इस वक्त जो एक्टिविटीज़ नज़र आ रही हैं, यानी कि टारगेट किलिंग हो या फिर आर्मी पे हमलो हो, उस पर बाकायदा तौर पर इस वक्त नज़रसानी करनी चाहिए। सिक्योरिटी रिव्यू मीटिंग भी हुई है, इसके बाद दिल्ली में भी इसके मसले उजागर किए गए हैं। इसके बाद चीफ मिनिस्टर मोदी जी से भी मिले, इसके बाद मुख्तलिफ़ जगहों पर जो सिक्योरिटी का पहरा कड़ी सख्त कर दिया था। इसके बाद मुख्तलिफ़ जगहों पर जो है वो बाकायदा तौर पर नज़र सानी की जा रही थी, हर आने जाने वाले पर नज़र नज़र रखी जा रही थी। एग्ज़िट स्पॉट जो है बाकायदा तौर पर इस वक्त गुलमर्ग बोटा पथरी का एग्ज़िट स्पॉट हो या फिर एंट्री स्पॉट एंट्री हो, वो बाकायदा तौर पर सील कर दी है, वहाँ पर भी नज़र रखी जा रही है। मगर सबसे बड़ा मामला इस वक्त कश्मीर में ये चल रहा है कि आखिरकार हालात क्या।
फिर से वही हो गए हैं जो डेढ़ साल, दो साल पहले थे? क्या हालात फिर से वही हो गए हैं जो माजी में हमें दिखते थे? क्या हालात फिर से वही सरगर्मियाँ लेने लगे हैं जिस तरीके से पास्ट में हमने देखा? और अगर हालात बेहतर हैं तो ऐसे अटैक्स क्यों हो रहे हैं? अगर हालात बेहतर हैं तो टारगेट किलिंग क्यों की जा रही है? अगर हालात बेहतर हैं तो उन लोगों को क्यों टारगेट बनाया जा रहा है जो बाहर से आकर यहाँ मजदूरी कर रहे हैं? अगर हालात बेहतर हैं तो आर्मी की व्हीकल पे इस तरीके से अटैक क्यों किया गया है? अगर ये कहते हैं कि यहाँ पे टेररिज्म कम हो गया है, यहाँ पे इक्का दुक्का हालात, इक्का दुक्का जगह जो है वो हालात ऐसे बनते हैं, मगर वैसे हालात नहीं है जो पास्ट में हुआ करते थे, तो ये क्या है? आर्मी के दो जो, जो है सोल्जर मारे गए हैं, इसमें दो पोर्टर्स भी हैं और इसी के साथ साथ मज़ीद भी जो कुछ इंजरीज हुई हैं जिसकी अभी तक शनाख्त सामने नहीं हुई। अब जो कुछ ज़ख्मी हुए हैं, जो कुछ मर गए हैं, जिन्होंने अपनी जान गंवा दी है इस अटैक में, उनकी भी जो है वो अभी तक तस्दीक नहीं की गई है, उस पर भी अभी कोई नज़रसानी नहीं हो रही है, अभी उनकी भी शनाख्त सामने नहीं आई है। और जब आप ख़ुद सोचें कि जब डॉक्टर शाहनवाज़ इस हमले में शहीद हो गए तो उनके घर पे क्या कुछ हालात थे। और इसी के साथ साथ जब एक बाहर से मज़दूर दिहाड़ी यहाँ पे करता है, जो यहाँ पे अपनी रोज़ी रोटी चलाने के लिए जो है कामकाज करता है, मज़दूरी करता है, जब उनके घर पे अब कमाने वाला नहीं रहा तो आखिरकार उस घर का क्या होगा और उस बेचारे को क्यों टारगेट बनाया जा रहा है? तो इसी तरीके से बूटा पथरी में जो हालात बने हैं सोचने लायक हैं और इस पर सोचो विचार होना चाहिए। बूटा पथरी में जिस तरीके से अटैक हुआ है, दो सोल्जर्स मारे गए हैं, इसी के साथ साथ दो पॉटर्स जो हैं वो मारे गए हैं और मज़ीद इंजरीज़ भी हुई है। और इस इंजरीज़ को लेकर अभी क्या पता खबर क्या आए, फ़िलहाल के तौर पर नज़दीकी अस्पताल में शिफ्ट किया गया है और इस अस्पताल में जो शिफ्ट किया गया है अभी उनकी शनाख्त भी नहीं सामने आई। तो क्या कुछ सामने आ रहा है, कश्मीर में क्या चल रहा है, सवालिया निशान किस पे खड़े होते हैं, किस तरीके से निज़ाम चलता है, कैसे इन चीज़ों को कंट्रोल में लाया जाए, किस तरीके से इन चीज़ों पे रोक लगाई जाए, किस तरीके से इन चीज़ों को स्मूथली जो है वो बाकायदा तौर पर हैंडल किया जाए ताकि कश्मीरी हर एक जगह पर सेफ महसूस करें। जिस तरीके से हमारे जितने भी सिक्योरिटी अहलकार हैं दिन रात ड्यूटी देते हैं, चाहे जम्मू कश्मीर पुलिस की बात करें, चाहे मुख्तलिफ़ जगहों की बात करें, हर एक ड्यूटी जो है अपने बड़े दिल से देता है और रात के पूरी रात ड्यूटी में होते हैं, जम्मू कश्मीर पुलिस सेवा में होती है। तो फ़िलहाल इस पर नज़रसानी होनी चाहिए और कहीं ना कहीं कोई कदम इस पर उठना चाहिए ताकि कश्मीर में हालात बेहतर हो सकें। और अगर इस चीज़ को देखकर भी आप कहते हैं कि कश्मीर में हालात बेहतर हैं, जो सियासतदान हैं, तो कहीं ना कहीं वो नज़रअंदाज कर रहे हैं इन शहीदों को, नज़रअंदाज कर रहे हैं जिन्होंने अपनी जान जो है देश के लिए गंवाई है। तो फ़िलहाल मुद्दा मकसद ये है कि इस वक्त जो अपडेट निकल के सामने आ रही है बूटा पथरी एरिया से, गुलमर्ग से, जिसमें आप बताया जा रहा है कि दो पोर्टर्स और इनके साथ साथ दो सोल्जर जो हैं वो इस मामले में अपनी इस हमले में अपनी जान गंवा बैठे हैं, जिसमें कुछ इंजरीज भी हुई हैं, उन्हें नज़दीकी अस्पताल मुंतकिल किया गया है और उनका भी अभी पता लगना बाकी है कि उनकी हालत स्टेबल है या नहीं। फिलहाल कार्रवाई चल रही है, पुलिस का अमला लगा हुआ है, पुलिस का अमला छानबीन कर रहा है। मजीद जितनी भी सिक्योरिटी फोर्सेज है वो चप्पे चप्पे पे तैनात की गई हैं, जितना भी सिक्योरिटी का अमला है वो वहाँ पहुँचा है और पता लगाने की भरपूर कोशिश की जा रही है कि आखिरकार हालात और ये हमला किस तरीके से हुआ। तो उम्मीद करते हैं जिसने भी यह हमला किया है या फिर उसका नाम सामने आएगा उसको पकड़ा भी जाएगा। Security forces on the job है, देखते हैं आगे क्या होता है। देखते रहिए the typewriter Javed Khan के साथ।